सूरज है अपनी चकोरिया से खफा। जी हाँ, दरअसल सूरज को होने लगा है शक कि चकोर को विवान का साथ आने लगा है पसंद, लेकिन सूरज के इस शक के पीछे भी छुपा है चकोर के लिए बेहद प्यार। लंबे वक्त के बाद उनकी जिंदगी में प्यार ने दस्तक दी है, अब वो उसे खोने से डरने लगे हैं। जाहिर सी बात है, जब आपका प्यार आपका न रहे तो उस तकलीफ का एहसास बेहद ही दर्द भरा होता है। चकोर से कई बार बिछड़ने के बाद अब सूरज उन्हें किसी भी कीमत पर खोने को तैयार नहीं है, लेकिन अपने इस प्यार और अपने इस डर को सूरज चकोर के सामने जाहिर भी नहीं कर पा रहे हैं। वैसे ऐसा नहीं है कि चकोर का प्यार सूरज के लिए कम हुआ है या वो उनसे दूर जाना चाहती हैं, वो तो बस सभी की जिंदगी से इमली नाम की मुसीबत को हमेशा के लिए दूर करना चाहती हैं ताकि सभी खुशी-खुशी अपनी जिंदगी जी पाएं। लेकिन वो कहते हैं ना कि हालात और वक्त के आगे किसी की नहीं चलती, तो बस यूं समझ लीजिए कि अभी ये वक्त सही नहीं है कोई फैसला लेने का, और ऐसे में चकोर बस अपना पूरा ध्यान इमली के खिलाफ सबूत हासिल करने में लगाई हुई है। चकोर और सूरज के बीच आई इस दरार के बाद भी सूरज अपनी जिम्मेदारियों से पीछे नहीं हट रहे हैं, वो अपनी बेटी का भी पूरा ध्यान रख रहे हैं। वेल, हम तो यही कहेंगे कि ये नाराजगी छोड़ एक दूसरे को समझने की कोशिश कीजिए और एक दूसरे का साथ देकर इस मुसीबत का सामना कीजिए। मुंबई से पूजा तिवारी की रिपोर्ट, E24।